एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अंधा गुरु बहरा चेला, मांगे गुड़ देवे ढेला। कुछ इसी तरीके के हाल हैं बिलावल भुट्टो के। बिलावल भुट्टो POK पहुंचा, लेकिन उसे POK जाना बहुत भारी पड़ गया। महिलाओं ने आखिर घेर लिया पाकिस्तान को। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ क्या रूस के बीस हजार सैनिक मारे गए? वेगनआर चीफ ने एक बहुत बड़ी चेतावनी दे दी और बता दिया कि रूस हार सकता है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। रूस ने ना इस रूस यूक्रेन युद्ध में प्राइवेट आर्मी को हायर किया। पंद्रह महीने से ये युद्ध चल रहा है, आगे भी ये युद्ध लंबा खींचने की उम्मीद बताई जा रही है। पर इस युद्ध में अभी हाल फिलहाल में एक बड़ा अपडेट आया और वो अपडेट था कि यूक्रेन के हाथ से नमक का शहर निकल गया। बखमुत, जिसे नमक का शहर कहते हैं, उस नमक के शहर के बारे में यहाँ तक कि जेलेंस्की ने भी स्वीकार किया था कि यह युद्ध में हार चुका है। लेकिन फिर जेलेंस्की बदल गया और जेलेंस्की ने कहा कि जी नहीं, बखमुत में अभी हमारी लड़ाई जारी है। बखमुत में जो रूस ने कब्जा किया है वो कब्जा एक छोटी सी जमीन पर है, पूरी जमीन पर नहीं है और अभी लड़ाई लड़ी जा रही है। अब वेगनआर चीफ ने इस बात का खुलासा कर दिया और खुलासा करके एक हड़कंप सा मचा दिया है। वेगनआर चीफ ने ये कहा है कि हम एक जून तक बखमुत का पूरा कंट्रोल रूसी सेना को दे देंगे, यानी कुछ हिस्सों पर अभी भी लड़ाई चालू है। आपको बता दें, वेगनआर चीफ ने ये चेतावनी भी दे दी है कि देखो, इस युद्ध में हमें बीस हजार सैनिकों को खोना पड़ा है। अब ये आंकड़ा रूस के उस आंकड़े से एकदम अलग है जिसमें ये बताया गया कि रूस ने केवल छह हजार से अधिक सैनिक खोए, इससे ज़्यादा नहीं। वैसे आपको बता दें, सोवियत संघ ने अफगानिस्तान युद्ध में मात्र पंद्रह हजार सैनिकों को खोया और वो भी करीब दस साल का युद्ध था, उन्नीस सौ उनासी से लेकर नवासी तक, जहां पंद्रह हजार खोए तो यहाँ मात्र पंद्रह महीने के युद्ध में बीस हजार का नुकसान बताया जा रहा है। हालांकि वेगनआर प्रमुख ये कह रहे हैं कि पचास हजार रूसी अपराधियों में से बीस प्रतिशत यानी मात्र दस हजार को युद्ध में लड़ने के लिए भर्ती किया गया था और ये जो दस हजार हैं इनमें से अधिकतर इस युद्ध में मारे गए। कहा जा रहा है कि अधिकतर अपराधी थे जिन्हें युद्ध में भेजे जाने से पहले कोई पर्याप्त ट्रेनिंग नहीं दी गई थी और यही वजह है कि मरने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है। पर वेगनआर चीफ ने पुतिन को आगाह किया और कहा कि शत्रु अब मजबूत हो रहा है, यूक्रेन अब मजबूत हो रहा है और यूक्रेन जल्द ही क्रीमिया पर हमला कर सकता है और पुल को उड़ाने की कोशिश कर सकता है। मतलब यहाँ पर स्थिति अभी भी डामाडोल जरूर दिख रही है, क्योंकि वेगनआर चीफ ये कह रहा है कि अगर यूक्रेन की लड़ाई को जल्दी खत्म नहीं किया गया तो रूस के अंदर भी बवाल मच सकता है। खैर, जहां रूस यूक्रेन की ये लड़ाई अभी यहाँ पर खत्म होती हुई नहीं दिख रही है और बढ़ती हुई दिख रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत तो एक अलग ही लेवल पे चला गया है। पाकिस्तान में हो रहा है PM Modi का जयकारा। कई सोशल मीडिया एक्सपर्ट और कई लोग हैं जो अब यहाँ तक कि पाकिस्तानी लोग वो भी ये कह रहे हैं कि दुनिया भर में भारत का नाम हो रहा है। भारत के पीएम जब जा रहे हैं तो देखो पापुआ न्यू गिनी जब पहुंचे तो उनका स्वागत हुआ, उनकी चर्चा हर तरफ हुई। पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री ने पैर छूकर उनका अभिवादन किया। उसके बाद उनका Australia दौरा हुआ तो वहां के पीएम एंथनी अल्बनीज ने उन्हें बॉस तक कह डाला। जहां भारतीय पीएम पिछले हफ्ते अपने दौरे और कई दूसरे कामों में बिजी थे, तो पाकिस्तान में पूर्व पीएम के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा था, इस पर चर्चा हो रही थी। अब वहां की जनता खुद PM Modi की तारीफ कर रही है और कह रही है कि आज भारत के पीएम ने दुनिया में एक अलग मुकाम हासिल कर लिया है। ये कहा गया कि लोग पहले सोचते थे कि एक चाय वाला देश कैसे चलाएगा। लोग ये मानने को तैयार नहीं थे कि PM Modi एक विजनरी लीडर हैं, लेकिन समय बदलने के साथ साबित हो चुका है कि PM Modi को कम करके आंका गया, जो कि गलत है। आज भारत आईटी सेक्टर का एक हब बन चुका है। कश्मीर में भी वो काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। ये सारी बातें कहना किसका है, आपको बता दूं, ये सारी बातें पाकिस्तानी कह रहे हैं कि पिछले आठ सालों में भारत ऐसी जगह पहुंच गया है जहां वो पाकिस्तान को आतंकी देश साबित करने की कोशिश में लग गया है। और मजे की बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय भी उसकी इस बात को सुन रहा है। मोदी को कमजोर करने की गलती आज पाकिस्तान भुगत रहा है। भारत की कानून व्यवस्था, लॉबिंग, दूसरी चीजें पाकिस्तान से कहीं ज्यादा बेहतर है। PM Modi के आने के बाद भारत ने काफी तरक्की की है। पाकिस्तान की जनता अब ये कह रही है कि कश्मीर मामले में भी पाकिस्तान पूरी तरीके से बेकार हो गया है। जनता ये पूछ रही है कि आखिर सोचिए, भारत के पीएम जब जाते हैं तो उन्हें सम्मान मिलता है और हमारे पीएम जब जाते हैं तो लोग यही सोचते हैं कि जरूर ये पैसा मांगने आ गया है, इसलिए वहीं से शुरू हो जाती है अपमान वाली घटनाएं। खुद पाकिस्तानी इस बात को कह रहे हैं और इसका नमूना भी देख लीजिए। भारत में ये जो देख रहे हैं ये तस्वीरें जी ट्वेंटी की है। एक तरफ ऋषिकेश में जी ट्वेंटी के प्रतिनिधि आपको दिख रहे हैं आरती करते हुए। तो वहीं दूसरा जो ये सीन देख रहे हैं, ये पोलो मार्केट का सीन है, जो कश्मीर का सीन है। और यहाँ पर डेलीगेट्स जो जी ट्वेंटी के लिए आए थे, खरीदारी के लिए निकले हैं। कश्मीर का एकदम से बदला हुआ रूप दुनिया के सामने दिख रहा है। सत्रह देशों ने आखिर भारत की तरफ आकर कहा कि हाँ, कश्मीर भारत का है, ये तो सिद्ध हो गया। पर जहां बिलावल भुट्टो इसे खराब करने के लिए POK पहुंचा था, POK में वो उसने लंबे चौड़े भाषण देने शुरू किए और कहा कि यहाँ जबरदस्ती कर रहा है भारत। अभी बिलावल भुट्टो POK में ये मीटिंग ही कर रहा था कि औरतें निकल आई, औरतों की ग्रुप अब यहाँ पर प्रदर्शन करने लगे और प्रदर्शन में इन्होंने मांगना शुरू कर दिया कि हमें जो पेमेंट देनी थी, आपने अभी तक हमारी सैलरी रिलीज नहीं की है। अब जरा सोचिए, जहां डेवलपमेंट दिख रहा है कश्मीर में, वहां पर औरतें अब प्रदर्शन कर रही हैं और कह रही हैं कि आपने लाखों डॉलर खर्च कर दिए इमरान खान और शहबाज शरीफ के पीछे, लेकिन हमारी सैलरी अभी तक आपने हमें नहीं दी है। POK में औरतें उतर गई हैं पेमेंट इशू को लेकर। और सिर्फ इतना ही नहीं हो रहा है, बल्कि जैसे जैसे जी ट्वेंटी के तस्वीरें, वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहे हैं, दिख रहे हैं, वैसे वैसे POK की जनता अपनी सरकार को भी कोस रही है कि यहाँ पर इतना डेवलपमेंट हो गया है और हमारे यहाँ कुछ भी नहीं हुआ है। खैर, POK में धीरे-धीरे इस बात को लेकर समझ तो जरूर पैदा हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर रहने से उन्हें नुकसान ही हुआ है, लाभ नहीं हुआ है। खैर, इन सब बातों में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।